Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, फिर से स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में, जो कि आपके Lab Assistant पर्यावरण पर्यवेक्षक के लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। और यहाँ पे आपके अग्निशामक द्वितीय अधिकारी की एक वैकेंसी निकली हुई थी उत्तराखंड में, जिसका भी सिलेबस आपका साइंस दिया हुआ है पूरा, उसमें आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और आपका यहाँ पे मैथ्स का सिलेबस दिया हुआ है, तो आपके उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और यहाँ पे आपका पुलिस में जो आपका वैकेंसी निकली हुई है, जितने भी आपके साइंस वाले फॉर्म आते हैं उत्तराखंड में, तो उन सभी के लिए आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इसमें आपके 10-11 क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो देखना आपको इसमें से कितने आते हैं और इनके आंसर मैं आपको बताते रहूंगा। और पीडीएफ आपको यहाँ पे Telegram group पे मिल जाएगी, Telegram group पे आपको ज्वाइन कर लेना है, जो कि आपका एक आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन पे uksssc Lab Assistant के लिए और एक आपका study_with_tsn के लिए, तो आपको दोनों को ज्वाइन कर लेना है। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। देखिए पहला क्वेश्चन आपके पास है स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स इन नेचर। तो पूछा जा रहा है कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स कौन सा है, तो पहला ऑप्शन आपके पास है gravitational force, weak force, electromagnetic force या फिर न्यूक्लियर फोर्स। तो आपको इनके बारे में पता होगा कि इसमें सबसे ज्यादा पावरफुल कौन होता है, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आपका न्यूक्लियर फोर्स सबसे ज्यादा पावरफुल होता है। तो बात करते हैं अगर आपसे इसकी सीरीज पूछी जाती है कि सबसे ज्यादा पावरफुल कौन सा है, फिर सबसे कम कौन सा है, तो इस तरीके से पूछा जाता है, तो सबसे ज्यादा पावरफुल आपका डी होता है। उसके बाद आपका फिर होता है, उसके बाद आपका ऑप्शन आ जाता है ये आपका सी वाला सबसे ज्यादा होता है, फिर उसके बाद आपका बी होता है और सबसे कम आपका होता है ए वाला। अगर इसका आपका वैल्यू पूछा जाती है तो इसके आपकी 1 होती है, इसका आपका ten to the power minus three होती है और ये यहाँ पे आपका ten to the power minus thirteen हो जाएगा और यहाँ पे ten to the power minus forty हो जाएगा। तो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स आपका जो क्या होता है ten to the power minus forty होता है। उसके बाद अगली बात करते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है, a body start from 20 metre per second, if its acceleration is 2 metre per second square then the velocity of the body after 10 second is. तो ऑप्शन आपको दिया हुआ है, ए ऑप्शन आपके पास है 40 मीटर पर सेकंड, बी ऑप्शन आपके पास है 20 मीटर पर सेकंड, सी है 30 और डी आपको दिया है 10 मीटर पर सेकंड। देखिए ऑप्शन एक आपको एक बार क्वेश्चन फिर से देख लेना है और वीडियो को पॉज करके इसको खुद एक बार सॉल्व कर लेना है। तो देखिए आपको दिया क्या क्या हुआ है, यहाँ पे यू आपको दिया हुआ है 20 मीटर पर सेकंड दिया हुआ है और यहाँ पे आपको ए दिया हुआ है जो कि आपका 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है और यहाँ पे आपको टी दिया हुआ है जो 10 सेकंड आपको दिया हुआ है। देखिए यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनना तय है, तो थोड़ा आपको तीनों फॉर्मूले आपको याद कर लेने हैं, वहां से कहीं से भी बन सकता है। और अगर आपको थोड़ा सा टफ पेपर बनता है तो वहां पे आपको दो फॉर्मूले यूज करने का भी हो सकता है। तो अगले जो आपका सेंसर निकलेगा, इसके बाद अगला जो पार्ट निकलेगा उसमें आपको दो, जो दो फॉर्मूले हैं वो आपको यूज करने का दिखाया जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है, v is equal to आपको लगाना है u plus A T, तो एक सामान्य फॉर्मूला है। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ से आपको v आपका निकल जाएगा, तो u आपको दिया हुआ है, a आपको दिया हुआ है, t आपको दिया हुआ है, तो यहाँ से आपका आंसर निकल जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन की बात कीजिए, देखिए यहाँ पे which of the following is not a scalar quantity. तो यहाँ की, यहाँ से भी आपका एक स्केलर या वेक्टर से आपका एक क्वेश्चन बनने वाला है, और उसके बाद आपका डायमेंशनल फॉर्मूले से भी एक क्वेश्चन बनेगा या फिर आपका स्केलर या वेक्टर से बनेगा। तो इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपका बनना तय है, तो ये भी आपको अच्छे से याद कर लेना है। तो देखिए ऑप्शन आपके पास क्या क्या दिया हुआ है, टेम्परेचर दिया हुआ है, चार्ज दिया हुआ है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दिया हुआ है, इंपल्स दिया हुआ है। तो यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है, स्केलर पूछा जा रहा है। तो स्केलर आपको पता है कि यहाँ पे आपका डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, इंपल्स। और ये आपके तीनों क्या है आपके, ये आपके वेक्टर क्वांटिटी है। फोर्थ क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन आपके angular displacement in unit time of in unit is called आपको बोला जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए angular velocity, angular momentum, angular acceleration या फिर फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल चुके हैं, तो इसका भी आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे आपका राइट आंसर एंगुलर वेलोसिटी। पांचवें क्वेश्चन की बात करते हैं, in the case of uniform motion acceleration is, option आपके पास जीरो होता है, निगेटिव होता है, पॉजिटिव होता है या नन ऑफ दीज होता है। तो यहाँ पे देखिए आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या होता है, जीरो होता है। छठा क्वेश्चन है, Kepler first law is known as, आपको यहाँ से केपलर को, केपलर से आपको मिल सकता है, यहाँ पे जितने भी आपके लॉ दिए हुए हैं वहां से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो देखिए चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, लॉ ऑफ ऑर्बिट दिया हुआ है, लॉ ऑफ एरिया दिया हुआ है, लॉ ऑफ पीरियड्स दिया हुआ है या फिर आप नन ऑफ दीज दिया हुआ है। तो देखिए आपके इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा A option, law of orbit पे आपका फर्स्ट लॉ काम करता है। अगला देखिए ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी से लिया हुआ है। देखिए यहाँ पे which of the following Kepler's law is known as harmonic law. तो हार्मोनिक लॉ के नाम से किसको जाना जाता है, तो देखिए सेकंड लॉ को, फर्स्ट लॉ को, थर्ड लॉ को या फिर नन ऑफ दीज. तो देखिए इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो आपका थर्ड लॉ होता है उसको आपका हार्मोनिक लॉ के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए इसको आपको अच्छे से नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका टेम्परेचर से क्वेश्चन है, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर इज. तो आपको पूछा जा रहा है कि जीरो टेम्परेचर आपका एब्सोल्यूट जीरो कौन सा टेम्परेचर होता है। तो आपका बहुत लोग यहाँ पे गलत आंसर कर देते हैं कि आपका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होता है जो आपका होता है माइनस दो सौ तिहत्तर, two seventy three point one five degree centigrade. तो देखिए आपको वो आपका टेम्परेचर का पूरा एक फॉर्मूला अच्छे से लिख लेना है, जो कि मैंने आपको पुरानी क्लासेस में अच्छे से बता रखा है। जिसने पुरानी क्लासेस ना देखी हो आप देख सकते हैं। और उसके बाद आपका यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपका minus two seventy three point one five हो जाएगा। उसके बाद देखिए first law of thermodynamics is the law of conservation of mass है, लीनियर मोमेंटम है, एनर्जी है या एंगुलर मोमेंटम है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये आप सभी लोगों को पता होगा। तो देखिए आप थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन है तो आपका यहाँ पे राइट आंसर एनर्जी हो जाएगा। दसवें नंबर क्वेश्चन आपके पास चार्ल्स लॉ के बारे में पूछा गया है, तो V upon T is equal to constant होता है, वहां पे फॉर्मूला आपका पूछा जा रहा है, या फिर V T is equal to constant होता है, PV is equal to constant होता है, या V is equal to one upon T होता है। तो ये आपको दिया हुआ है, तो यहाँ पे इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा जो कि आपका सी ऑप्शन है, PV is equal to आपका कांस्टेंट होता है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। देखिए लास्ट क्वेश्चन है, velocity of sound in a gas is independent of. तो देखिए आपको पूछा जा रहा है इंडिपेंडेंट दिया हुआ है, यहाँ पे डिपेंडेंट नहीं दिया हुआ है। देखिए टेम्परेचर ऑप्शन में आपके पास है, प्रेशर ऑफ गैस है, ह्यूमिडिटी है या नेचर ऑफ गैस है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा जो आपका प्रेशर ऑफ गैस है, इससे इंडिपेंडेंट रहता है। तो यहाँ पे आपके ग्यारह क्वेश्चन आपके खत्म हो चुके हैं, जो कि आपका बेसिक साइंस का पार्ट नहीं था, यहाँ पे ये पार्ट टू ए वाला पार्ट था जो कि आपका Lab assistant का है। और प्लस यहाँ पे आपका दूरसंचार और अग्निशामक वाले में भी आपका ये इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि सिलेबस आपका सेम है। जिन्होंने पुरानी वीडियो ना देखी पुरानी वीडियो देख लें। और यहाँ पे आपका अभी तक का सिलेबस आपका पूरा करा दिया चुका है। यहाँ पे देखिए जिसका भी यूके ट्रिपल एस में साइंस आती है और सिलेबस सबका सेम है, तो यहाँ पर वो सारी वीडियो देख सकता है। यहाँ पे आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा फिजिक्स का, और लगभग आपको थर्टी परसेंट मिल जाएगा केमिस्ट्री का, और यहाँ पे इन्वायरमेंट की क्लास है आपके पास। तो यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हैं, क्योंकि जल्दी आपका कैलेंडर आने वाला है और जल्दी एग्जाम होने वाला है। जहां तक कि आपका नेक्स्ट मंथ से एग्जाम आपके स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो, जो लोग चैनल पे पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much.